अल्लाह पाक ने इन दस दिनों की सुबह की कुरान मजीद में कसम उठाई है। और कसम उठाने का मतलब, अगर हम किसी की कसम उठाते हैं तो क्या वो बात झूठी होती है? कुछ लोग झूठी कस्में भी उठाते हैं, लेकिन कुछ लोग सच्चे होते हैं तो वो सच्ची कसम भी खाते हैं, उठा लेते हैं। वैसे तो कस्में उठाना नहीं चाहिए, लेकिन अल्लाह पाक ने सुबह की कसम उठाई है। अब जैसे कि अल्लाह पाक हमें देख तो रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं, कब हम अपना टाइम ज़ाया कर रहे हैं, कब हम अल्लाह को राज़ी कर रहे हैं, किस तरह हम अल्लाह को राज़ी कर रहे हैं, हमने क्या अमाल किए। देखिए, अगर किसी फैमिली मेम्बर्स में शादी होने वाली होती है तो हम दो महीने पहले से शॉपिंगों में लग जाते हैं, हम दो महीने पहले से सारे काम कर रहे होते हैं, और दस दिन जब लास्ट रह जाते हैं हम तो उसमें और ज़्यादा ढोल डबक्का कर रहे होते हैं, नाच गाना कर रहे होते हैं। ऐसा ही होता है, बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ बढ़ जाती हैं। तो क्या हम दस दिन दस दिन अल्लाह के लिए नहीं निकाल सके? क्या हम, देखिए ना, सातवीं तारीख है आज, बाकी के छः दिन तो चले गए, सातवीं रात है इबादत की, तो क्या हम इबादत नहीं कर सकते? इबादत में क्या अल्लाह को राज़ी करना है, बस ये थोड़ी कि पूरे पूरे कुरान मजीद ख़त्म कर दें हम बैठ के, नहीं, अल्लाह को राज़ी करना है। किसी तरह किसी बात से अल्लाह हमारी राज़ी हो जाए, कि कोई एक छोटा सा अमल अल्लाह को अच्छा लग जाए। हम ये बात नहीं सोचते कि अल्लाह वाकई, देखिए हमारे दिमागों में बैठा है कि अल्लाह है, लेकिन हमारे हमारे हमने ये अभी तक ये मतलब इस चीज़ पे बिलीव नहीं है कि नहीं वाकई जो हम सोच रहे हैं वो होगा। मतलब बहुत सारे लोग हैं जो नहीं अल्लाह पे यकीन तो रखते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनके दिमागों से ये चीज़ हट जाती है। तो ये चीज़ हटाने वाला कौन है? शैतान। अपने दिमागों से शैतान को हटाएं। जितना ज़्यादा हम अल्लाह का ज़िक्र करेंगे उतना ज़्यादा शैतान मरता है, हमारे अंदर नहीं घुस सकता। अगर हम अल्लाह का ज़िक्र करेंगे, अल्लाह को राज़ी करेंगे। जब कोई चोरी करता है तो अल्लाह उनको भी दे उसको भी देते हैं। कोई किसी का खून करता है, अल्लाह उसको भी देते हैं। कोई मेहनत करता है, अल्लाह उसको भी देते हैं। तो हर तरह से रिज़्क़ मिल जाता है, हर तरह से ज़रूरियात पूरी हो जाती हैं। लेकिन अल्लाह ये भी देख रहे हैं कि चोरी करने का चोरी करने में दुनिया में तो उसको मिल रहा है, आखिरत में उसको कुछ नहीं मिलेगा। एक बंदा मेहनत कर रहा है सुबह शाम, तो उसको दुनिया में भी मिल रहा है और आखिरत में भी मिलेगा। क्यों? क्योंकि वो हलाल रोज़ी कमा रहा है। तो हमें भी अल्लाह इसी तरह देख रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं, हम किस तरह अल्लाह को राज़ी कर रहे हैं। तो हमें मांगना है, अल्लाह से मांगना है। देखिए, इबादत का मतलब ही यही है, अल्लाह से मांगना, किसी तरह अपने ऐसे आमाल से अल्लाह को राज़ी कर देना कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए और हमें कुछ अच्छा मिल जाए। अब हम दुनिया की परेशानियों में लग जाते हैं और दुनिया की टेंशनों को लेके बैठ जाते हैं, हमें ये मिल जाए। एग्जाम्पल, अगर हमें वो चीज़ मिल जाए अभी के अभी जो हम चाहते हैं और अगले ही पल हमारी सांस रुक जाए, फिर क्या होगा? उस चीज़ का फ़ायदा है? कुछ फ़ायदा हुआ उस चीज़ का? नहीं।
तो मांगना क्या है? आखिरत अच्छी हो हमारी, कब्र में जाए तो कब्र के मुश्किल जो हमारे सवालात हैं हम उसमें पास हो जाएं, अल्लाह को राज़ी करके जाएंगे, अल्लाह को मुंह दिखा सकेंगे। ऐसे ना हो कि फ़रिश्ते हमें डंडे मारते हुए घसीटते हुए लेके जा रहे हों, ऐसा ना अमल हो हमसे, ऐसी अमल कर लें, ऐसे अल्लाह से अपनी माफ़ी मग़फ़िरत करवा लें इन रातों में, इन दिनों में, कि अल्लाह जब हमें मौत आए तो कम से कम हमें इज़्ज़त से फ़रिश्ते लेके जाएं और हम खुशी खुशी जाएं कि अब हमारा टाइम आ गया मरने का। वरना कब्र की अंधेरी रात में जब हम बैठे होंगे अंधेरे में और बहुत सारे फ़रिश्ते जब हमारे पास आएंगे मुनकर नकीर, तो यहाँ तो हम रोशनी देख सकते हैं, वहाँ पे नहीं देख सकेंगे। जिसके लिए भी हम दुनिया में जो भी काम करते हैं वो भी हमें छोड़ के चले जाएंगे। तो सबसे ज़्यादा मग़फ़िरत मांगनी है, माफ़ी मांगनी है अल्लाह से, अल्लाह हमें माफ़ कर दें। अल्लाह किसी तरह जो भी मेरे गुनाह हैं, छोटे बड़े, सगीरा कबीरा, पोशीदा और ज़ाहिरी, बचपन से लेके अभी तक जिन चीज़ों से आप नाराज़ हुए हैं, अल्लाह माफ़ कर दें, किसी तरह माफ़ कर दें। क्योंकि अगर मर गए ना, फ़ायदा क्या होगा? और अल्लाह माफ़ कर देंगे। अल्लाह देख रहे होते हैं ना अपने बंदों को कि कौन उठ रहा है, कौन सोते सोते उठ रहा है, नमाज़ें पढ़ रहा है, कौन तहज्जुद में रो रहा है, कौन बाहर नहीं जा रहा मेरी इबादत की वजह से, किसको मैंने क्या मना किया है, वो मेरी बात मान रहा है नहीं मान रहा, हर चीज़ देख रहे हैं ना अल्लाह। देखिए इतनी दुनिया में मेहनत मुशक्क़त करते हैं हम अल्लाह को राज़ी करने के लिए, तो अल्लाह ज़ाया थोड़ी करेंगे। जब हम बुरे होते हैं या हम बुरे काम कर रहे होते हैं तब भी तो अल्लाह देख रहे होते हैं, तब भी तो अल्लाह हमारी हर चीज़ को पूरा कर रहे होते हैं। लेकिन क्या वो सिर्फ दुनिया की ज़रूरतें पूरी हो रही होती हैं गुनाहगार इंसान की, आखिरत में उसका कोई अजर नहीं है। आखिरत में उसको घसीटा जाएगा और फिर बहुत बुरी तरह मारा जाएगा। दुनिया में हम ये सोचें कि हम तो इतने बुरे हैं फिर भी हमें हर चीज़ मिल रही है, हम इतने बुरे हैं फिर भी हमें बिन मांगे कपड़े मिल जाते हैं, बिन मांगे जो है दुनिया की सारी नेमतें मिल जाती हैं, पैसे मिल जाते हैं, ऐशो शोहरत इशरत जो भी सारी चीज़ें होती हैं जो हमें चाहिए वो हमें सब मिल रही हैं, लेकिन आखिरत में उसका कोई अजर नहीं है। तो अल्लाह से हमें ये मांगना है, अल्लाह हमें हिदायत दे दे आखिरी सांस तक। देखिए अगर हमें दो मिनट की ज़िंदगी भी मिली ना और हमें हिदायत मिल गई, सीधा रास्ता मिल गया आखिरी सांस तक, तो वो दो मिनट की ज़िंदगी भी हमारी सुकून की बाद में गुजरेगी, अल्लाह के पास चले जाएंगे तो। और अगर यही सालों की ज़िंदगी हुई और हम सीधे रास्ते पे नहीं हुए तो फिर तो फ़ायदा नहीं है।
क्योंकि हमें तो हिदायत ही नहीं मिली ना, तो अल्लाह से सबसे ज़्यादा जन्नत मांगनी चाहिए। अल्लाह दोज़ख के अज़ाब से बचाए, जन्नत में जाने की हमें तौफ़ीक दे, जन्नत में जाने वाले काम करें, अल्लाह को राज़ी करें, अल्लाह को राज़ी करें। देखिए जब हम नमाज़, रोज़ा, कुरान मजीद और तहज्जुद इस तरह की काम करते हैं ना, तो ख़ुद ब खुद हमारी रूह अच्छी हो जाती है। फिर हम दूसरों के भी काम आते हैं, फिर हम गुनाह करते हुए भी डरते हैं, हम ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करने की कोशिश करते हैं। हम ऐसा सोचने लग जाते हैं कि अल्लाह को क्या चीज़ बुरी लग रही है, क्योंकि अगर हम इतनी इबादत कर रहे हैं और ये ज़ाया कर दे हो गए हमारे अमाल, क्या फ़ायदा। रात में उठ के नमाज़ पढ़ना आसान बात है, गर्मी में बंदा नमाज़ पढ़े आसान बात है, दुपट्टे लपेट लपेट के हिजाब में घूमो आसान बात है। लोग शॉपिंग ही छोड़ देते हैं, जाना आना छोड़ रहे हैं। तो बस ये तीन दिन और हैं। जिस तरह हाजी जो हैं अल्लाह को राज़ी कर रहे हैं, मेहनत करके, मशक्क़त करके, हज करना आसान बात है, कितनी मेहनत है उसमें। तो हमें अल्लाह ताला, देखिए जब हम इस दुनिया से जाएंगे ना और जो हमारे गुनाह होंगे, और जब हमें मतलब कि हम अपने ही गर्मी में, हम अपने ही पसीने में डूबे हुए होंगे, इतनी ज़्यादा गर्मी होगी और हमारे जिस्म से इतनी स्मेल आ रही होगी कि हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे वो बदबू। अभी तो हम अगर गर्मी में ऐसा कुछ होता है हम फ़ौरन नहा लेते हैं, फ़ौरन से फ्रेश हो जाते हैं, पसीने ख़त्म हो जाते हैं हमारे। अभी हम परफ्यूम लगा लेते हैं कोई ना कोई, यही होता है। लेकिन वहाँ पे कौन सा परफ्यूम लगाएंगे, वहाँ पे कैसे पसीने को ख़त्म करेंगे? ये अभी गर्मी के सीज़न में जब हम कर रहे हैं ये सारे अबाया पहनना, बाहर जाना, घूमना फिरना, सारा कुछ अल्लाह की, मतलब बहुत सारे ऐसे काम हैं जो हमें गर्मी में करने होते हैं। जैसे लोग मेहनत से काम कर रहे हैं, अब वो इंसान चोरी भी तो कर सकता है, लेकिन वो मेहनत ही क्यों कर रहा है गर्मी में? तो अल्लाह को राज़ी करने के लिए तो सारे अच्छे काम करने चाहिए और अल्लाह से मांगते रहना चाहिए, मांगते रहना चाहिए, मांगते रहना चाहिए। अल्लाह को राज़ी करके ही उठें और अल्लाह से बोलें, अल्लाह मैं आपसे नहीं मांगूँ तो किससे मांगूँ, मुझे आप ही देंगे, आपके सिवा कोई दे नहीं सकता, मुझे चाहिए और चाहिए चाहिए। और क्या चाहिए? सीधे रास्ते पे चला दे, जन्नत दे दे, जब मैं मरूँ तो मेरा हिसाब किताब आसान हो, सारे वो काम करूँ जो आपको पसंद हो, जो आपको पसंद नहीं हो वो सारे काम नहीं करूँ। शैतान को अल्लाह ताला मुझसे दूर रखे, शैतान मुझसे दूर रहे, शैतान के वसवसों से मैं दूर रहूँ, क्योंकि शैतान वसवसे डालेगा तो फिर मसला हो जाएगा। शैतान के वसवसों से दूर दूर रहूँ। अल्लाह मुझे नमाज़ों का पाबंद बना दे, मुझे हिदायत दे दे, मुझे तहज्जुद गुज़ार बना दे, मुझे कुरान मजीद को समझने की, दूसरों को समझाने की तौफ़ीक़ अता फरमा दे। बहुत सारी दुआएं, बहुत सारी दुआएं, बहुत सारी दुआएं जब हम मांगेंगे ना, ख़त्म नहीं होंगी। एक बार सच्चे दिल से अल्लाह के आगे दुआओं का पिटारा खोल देना चाहिए। कभी भी इतनी लंबी लिस्ट है हमारे पास दुआओं की, ख़त्म नहीं होगी वो वो सब मांगनी है अल्लाह से।
तो तीन दिन रह गए, जिस जिसने इबादत नहीं की होगी, अल्लाह को राज़ी नहीं किया होगा, वो कम अज़ कम इन तीन दिन में ही कर लें। कुछ नहीं तो मुसल्ला बिछा के दुआएं ही मांग लें, दुआएं मांग लें। कुछ नहीं कर सकते, जो जॉब पे जाने वाले मर्द हज़रात हैं वो कुछ नहीं कर सकते, तो वो दुआएं मांग के अपनी अल्लाह के सामने जो है बात को रख दें। मुझे और आपको अल्लाह पाक तौफ़ीक दे कि हम अल्लाह को राज़ी कर लें।